Assalamu alaikum boys and girls and welcome to my YouTube channel. Guys, आज हम यूज़ करने वाले हैं A02YY UW Waterproof Ultrasonic Sensor with Arduino ESP8266 Wi-Fi Module or ESP32 Wi-Fi Plus Bluetooth Module. तब मैं दियूर फ्रिंद्स ये वीडियो कम्प्लीट देखने के बाद फिर आप खुदी डिसाइट कर सकते हैं कि आप लोगों ने इस waterproof ultrasonic sensor को Arduino के साथ यूज़ करना है या फिर आप लोगों ने इसको Note MCU ESP8266 Wi-Fi Module के साथ यूज़ करना है या फिर आपने इसको ESP32 Wi-Fi Plus Bluetooth Module के साथ यूज़ करना है HC-DISH SR04 और JSN SR040 waterproof ultrasonic sensors पे मैं आलरी काफी detail में वीडियो बना चुका हूँ तो मैंने आलरी इन sensors को basic, intermediate और advanced level के projects में यूज़ किया है तो इस वीडियो में मैं इन ultrasonic sensors के बारे में इतनी detail में बात नहीं करूँगा हाँ, अलबत तम मैं इसकी comparison करूँगा A022UW waterproof ultrasonic sensor के साथ ताकि आप लोगों को idea हो कि ये आज वाला जो waterproof ultrasonic sensor है, ये किस level का है हैर अगर आप HC-DISH SR04 और JSN SR04T waterproof ultrasonic sensor के बारे में detail में जाना चाहते हैं तो इनके links में वीडियो के description में एट कर दूँगा So without any further delay, let's get started इसके side-by-side comparison के लिए आप देख सकते हैं, मैंने ये table बनाया है और इसमें आप देख सकते हैं, left side पे A022UW waterproof ultrasonic sensor है और second column में हमारे पास है HC-SR04 और third column में हमारे पास है JSNSR04D तो जैसे कि आप देख सकते हैं, A022UW ultrasonic sensor जो है, ये waterproof है और यहां पे आप देख सकते हैं, इसका जो protection rate है, ये है IP67 और ये dust और water से completely waterproof है ये sensor basically completely sealed है, तो आप इसको outdoor applications में यूज़ कर सकते हैं और इसके मुकाबले में अगर आप देखें तो HC-SR04 जो है, इसमें कोई भी protection नहीं है ना dust से है, ना water से है, तो अगर आप लोगों ने इस sensor को use करना है, तो काफी दिहान से use करना है आप इस sensor को indoor applications में use कर सकते हैं, लेकिन outdoor applications के लिए ये sensor बिल्कुल भी fit नहीं है आप यहली देख सकते हैं, इसके circuit पे जतने भी electronic components है, वो completely exposed है, तो अगर इस पे पानी गिरेगा, तो जो sensor है, ये completely damage हो जाएगा इसके मुकाबले में अगर आप JSNSR040 को देखें, तो ये waterproof है और मैं आपको बताता चलूँ के JSNSR040 में जो sensor part है, ये waterproof है, जबके इसका जो interface board है, ये waterproof नहीं है, आप देख सकते हैं, इस पे जतने भी components हैं, वो सारे के सारे exposed हैं, तो make sure के जब आप इस sensor को use करें, तो आप इसका जो interface board है, ये आप लोगों ने waterproof enclosure में आप लोगों ने र जो A02YUW है, इसका जो operating voltage है, ये 3.3 volt से लेके 5 volt तक है, 3.3 volt का मतलब यह है कि आप इसको 3.3 volt compatible controller boards के साथ भी use कर सकते हैं, जैसे ESP8266, STM32, ESP32 और जितने भी बागी 3.3 volt के compatible controller boards हैं, तो आप इसको उन controller boards के साथ यूज कर सकते हैं, और 5 volt जो compatible controller boards हैं, जैसे Arduino हो गया और बागी जो 5 volt के compatible controller boards है, तो आप इस sensor को उने के साथ भी use कर सकते हैं, आप इसको Raspberry Pi के साथ भी use कर सकते हैं, इसके मुकावले में अगर आप HC-SR04 को देखेंगे, तो ये 5 volt है, और JSN-SR040 ये भी 5 volt है, तो अगर आप ये दोनो sensors, जो है 3.3 volt के साथ यूज तो इसके लिए फिर आपको voltage converter की जरूत होगी, लेकिन आप इसको Arduino के साथ safely use कर सकते हैं, इसके बाद अगर आप working current देखें, तो ये less than 8 mm है, इसका less than 15 mm है, और इसका less than 30 mm है, इस sensor का blind zone distance है, ये है 3 cm, और इसका blind zone distance है, ये है 2 cm, और इसका 25 cm है, जो के बहुत ज़्यादा है, वैसे blind zone distance क्या है, ये वो distance है, जिसमें, जैसे कि आप देख सकते हैं 3 cm है, तो अगर हम 3 cm से और ज्यादा sensor के पास आएंगे, तो फिर ये successfully distance को measure नहीं कर सकता है, तो उसमें कुछ mistakes हो सकती है, इर्ज हो सकती है, तो इस C-S04 का 2 cm है, तो अगर आप 2 cm से कम distance बे जाएंगे, त गेस में अगर आप 3 cm से close आते हैं sensor के, तो आपको wrong value मिलेगी, और JSNSR04T में आप देख सकते है 25 cm है, तो ये बहुत ज्यादा है, तो जिन जगों पे आप लोगोंने कम से कम distance को भी measure करना है, तो वहाँ पे फिर आप जो है, ये दो sensors यूज कर सकते हैं, लेकिन पिर आप जो कम distance measure नहीं करना है, तो फिर एसे situations में आप JSNSR04T यूज कर सकते हैं, इसके इलावा जो ranging distance है, ये है 3 से लेके 450 cm तक, और HC-SR04 का जो है, वो है 2 cm से लेके 400 cm तक, और इसका 25 से लेके 450 cm तक, इसका जो output है, ये है UART, इसका TTL है, और TTL प्लस UART, response time देख सकते हैं, इसका 100 ms ह इसका 20 ms है, और इसका 65 ms है, तीनों ultrasonic sensors जो है 40 kHz frequency पे काम करते हैं, operating temperature इसका है 15 to 60 degree Celsius, ये 15 से 70 degree Celsius और ये है 10 से 70 degree Celsius, बनलब ये वो temperature है जहाँ पे आप इसको यूज कर सकते हैं, sensing angle जो है काफी matter करता है, इसका 60 degrees है, इसका 15 degrees cone shaped है, और इसका less than 50 degrees, मतलब जहाँ पे आप लोगों ने ज्यादा area को cover करना है, तो वहाँ पे आपको sensing angle जहे है काफी काम आएगा, तो A02YUW का जो sensing angle है, ये है 60 degrees काफी ज्यादा है, लेकिन जिन जगों पे आप लोगों को कम चाहिए, तो आप फिर वहाँ पे HC-SR04 भी यूज कर सकते हैं, और अ मेरी थोड़ी side-by-side comparison और अभी आप decide कर सकते हैं कि इन में से आपके project के लिए best कौन सा है, वैसे मैंने practically इन तीनों ultrasonic sensor को use किया है, और जो मेरा most favorite one है, वो अब ये है, A02YUW waterproof ultrasonic sensor क्योंकि इसकी reading बहुत stable है, highly accurate है, और आप इसको high-end user products में use कर सकते हैं, वैसे एक company है US की, जन्होंने मुझे ये sensor send किया है, तो मैंने इसको product से हटा के, मैंने सूजा कि इस पर मैं एक basic video बना तूब beginners के लिए, तो इसलिए मैं इसको हटाया है, और इस पर मैं ये basic video बना रहा हूँ, और मैं इसको Arduino के साथ भी use कर रहा हूँ, जो कि 5-fold compatible controller board है, और इसको मैं ESP8266 और ESP32 के साथ भी use कर रहा हूँ, तो शायद किसी के काम ये आए, क्योंकि बहुत ही जबदिस sensor है ये, और मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि ये HC-SR04 और JSN-SR040, अल्टरसानिक sensor से थोड़ा expensive है, और आप best sensor से ये ही expect कर सकते हैं, लेकिन seriously मैं आपको बताता चलूँ कि it worth it क्योंकि इसकी accuracy amazing है, मैं इसको expression नहीं कर सकता, आप खुदी practical demonstration में आप देख लेंगे, so material friends side by side comparison के बाद, अभी आप लोगों को idea हो गया होगा कि आप लोगोंने कौन सा वाले sensor use करना है, well, ये तो obvious सी बात है, अगर आप लोगों को waterproof feature चाहें है, तो आप या तो A02YUW waterproof ultrasonic sensor से use करेंगे, या फिर JSNSR040 ultrasonic sensor से use करेंगे, अगर आपको highly accurate readings चाही है, तो फिर obviously I'm gonna recommend के आप A02YUW waterproof ultrasonic sensor use करें, so anyway, comparison का हो गया, कुछ basic details में आप लोगों के साथ share कर ली है, और अगर आप लोगोंने बागी भी इसके बारे में कुछ read करना है, तो आप मेरे article को read कर सकते हैं, जो के electronic clinic dot com पे available हैं, तो चले चलते हैं, और अब हम assist sensor को use करते हैं, Arduino के साथ, फिर हम इसको use करेंगे, note MCO ESP8266 Wi-Fi module के साथ, और उसके बाद फिर हम इसको use करेंगे, ESP32 Wi-Fi plus Bluetooth module के साथ, so as usual, I'm going to use my Arduino Nano development board, लेकिन Arduino Nano की जगह पे, आप लोग Arduino उन्हों भी use कर सकते हैं, well इस sensor की interfacing Arduino के साथ काफी simple है, इसे फ्रक नहीं पलता, आप Arduino Nano यूज़ कर रहे हैं, या फिर Arduino Uno, आपके connections जो हैं, वो बिल्कुल same रहेंगे, तो आप लोग ने इस sensor के VCC और ground wires को Arduino के 5-fold और ground pins के साथ connect करने हैं, आपने इसके TX और RX pins को या wires को Arduino के D10 और D11 pins के साथ use करने हैं SED 1306 और इले डिस्ट में module के VCC और ground pins आपने Arduino के A4 और A5 pins के साथ connect करने हैं, और अपने इसके SDA और SCL pins जो हैं, वो Arduino के A4 और A5 pins के साथ connect करने हैं, जो A4 है, यह है SDA और A5 pins जो है, यह है SCL तो Arduino Nano में भी same यही pins हैं और Arduino Uno में भी same यही pins हैं, अगर still आप लोगों को कोई confusion ह तो आप स्क्रीन पे दियोगे circuit diagram को follow कर सकते हैं, आप इसे मेरे website से भी download कर सकते हैं, and now let's go ahead and take a look at the programming, so my dear friends programming स्टार्ट करने से पहले आप लोगोंने required libraries को install करना है, और इसका तरीका बहुत ही simple है, बस आप लोगोंने library के नाम को copy करना है, और फिर आप लोगोंने जाना है sketch क menu में, यहां से फिर include library में, और यहां पर अब देख सकते हैं manage libraries, अपनी search box में library के name को paste करना है, और जिससे के अब देख सकते हैं, मैंने addafruit gfx library को already install किया हुआ है, तो save exec यही steps हमने दूसरे library के लिए भी follow करने है, तो जैसे के आप देख सकते हैं, मैंने इस library को भी install किया हुआ है, तो menu differences के आप देख सकते हैं, program काफी छोटा सा है, और काफी simple भी है, और आप देख सकते हैं, मैंने software serial की library को use किया हुआ है, और इसका फाइदा यह है कि मैं Arduino Uno या फिर Arduino Nano में, और सी लिपोर्ट्स को भी define कर सकता हूँ, मैं चाहता हूँ कि मैं Arduino के default serial port को debugging purposes के लिए use करूँ, और मैं एक और serial port बना हूँ, जिसके साथ फिर मैं अपने ultrasonic sensor को use कर सकता हूँ, मेरा जो ultrasonic sensor है, यह UART को support करता है, तो आप देख सकते हैं, मैंने software serial को use करके, एक और serial port को define किया है, my serial के नाम से, और मैं pin 10 और 11 को use कर रहा हूँ, तो बाकी आप यह जो instructions हैं, यह OAD display model के साथ use हो रहे हैं, और मैंने instructions को already काफी detail में explain किया है, आप मेरी one hour की video देख सकते हैं, Arduino पे, तो उन examples में से मैंने OAD display model को भी काफी detail में explain किया है, तो इस program का purpose यह है कि हम simply ultrasonic sensor को read करते हैं, और फिर हम उस data को OAD daily display model पे print करते हैं, तो मैंने already इस program को upload किया हुआ है, so let's go ahead and watch ultrasonic sensor and arpino and action, so my dear friends, आप देख सकते हैं, जो sensor है, बहुत ही अच्छा काम कर रहा है, और इतने कम time में हमने इतना जबदस distance meter बना लिया है, आप इस project को काफी easily modify कर सकते हैं, आप इस को security system में convert कर सकते हैं, कि जब कोई intruder आएगा, या कोई animal या कोई और object, ultrasonic sensor के सामने आएगा, तो एक buzzer activate हो जाएगा, बस आप लोग ने कुछ if conditions लगाने हैं, कि जब भी ये किसी चीज़ को detect करेगा, तो buzzer जहा है, वो activate हो जाए, आप इसको robots में use कर सकते हैं, कि जब भी इसके सामने कोई obstacle आता है, तो motors जो है, या तो stop हो जाएं, या फिर वो robot को right side पे turn कर लें, या फिर left side पे, या फिर big side पे, तो आप लोगे पास countless ways हैं, आप इसको water level monitoring के लिए भी use कर सकते हैं, IOT projects में आप इसको easily use कर सकते हैं, तो अब ये आप लोगे idea payment करता है, कि आप लोग इसको किस level पे और किस अंद ESP82665M module के साथ use करते हैं, आपने ultrasonic sensor के VCC और ground wires को NodeMCU ESP82665M module के 3.3 vrld और ground pins के साथ connect करने हैं, आपने इसके TX और RX wires को D5 और D6 pins के साथ connect करने हैं, आपने SSD 1306 और LED display module के VCC और ground pins जो हैं वो Note M.C.O. E.S.P. A.26655-Mardule के 3.3 वोल्ल और Ground Pins के साथ connect करने हैं और आपने इसके SDA और SCL Pins जो हैं आप लोगों ने Note M.C.O. E.S.P. A.26655-Mardule के D2 और D1 Pins के साथ connect करने हैं अगर आप लोगों को स्टेल कोई confusion है तो आप स्क्रीन पे दियोगे सरक डायराम को फालो कर सकते हैं and now let's go ahead and take a look at the programming तो मैं जो फ्रेंग जैसे के अब देख सकते हैं मैं same वही libraries यूज़ कर रहा हूं और same code में यूज़ कर रहा हूं बस modification मैंने इतनी किया है कि इस बार मैंने pins रहे हैं वो change किया है इस बार मैं D6 और D5 के pins यूज़ कर रहा हूं और बाकी जो code है बिलकुल same है और एक और बात जो मैं आप लोगों को पता दा चलूँ कि अगर आप लोग नोट M.C.O.E.S.P.A.26655M पहली बार यूज़ कर रहे हैं तो आपको इस board को Arduino IDE में इंस्टाल करना होगा अगर हम tools के menu में जाए हैं और यहां से हम board में जाए हैं तो आप देख सकते हैं मेरे पास औरड़ी यह इंस्टाल है तो आप लोगों को पहले से इंस्टाल करना होगा और फिर आप E.S.P.A.2665M model के different जो variant से आप यह यूज़ कर सकते हैं फिर आप लोगों को इस में से जो यूज़ करना है वो आप सेलेट कर सकते हैं list में से तो इस पे औरड़ी मैं वीडियो बना चुका हूँ अब पेरी पीविएस वीडियो जो हैं वो देख सकते हैं मैंने इस कोड को अरड़ी अपलोड किया हुआ है अब लेट सकते हैं यह वाटरप्रूफ अल्टरसानिक सेंसर नोट इस पीडियो वाइफानिक सेंसर के साथ भी बहुत ही जबदस्त काम कर रहा है next अभी हम इसको यूज़ करेंगे ESP32 वाइफाई प्लस ब्ल्यूटूथ मार्डूल के साथ तो बाडियो फ्रिंग जो ESP32 वाइफाई प्लस ब्ल्यूटूथ मार्डूल है यह भी नोट MCU की तरह 3.3 वोल्ड कंपैडबल कंट्रोलर बोर्ड है तो हमने इस सेंसर के VCC और ग्राउंड वायर्स को ESP32 के 3.3 वोल्ड और ग्राउंड प्रिंग के साथ कनेक्ट करने हैं आपने इसके SDA और ACL प्रिंग को ESP32 वाइफाई प्लस ब्ल्यूटूथ मार्डूल के 3.3 वोल्ड और ग्राउंड प्राउंड के साथ कनेक्ट करने हैं अगर स्टिल आप लोगों को कोई किन्फूजन है तो आप स्क्रीन पे दियोए सर के डायराम को फालू कर सकते हैं या फिर आप इसको मेरी वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं जो के electronicclinic.com पे अवैलेबल है तो जैसे के अब देख सकते हैं यह बिल्कुल सेम वही प्रोग्राम है जो मैंने नोट MCO ESP82665M मार्डूल के साथ यूज किया है आप क्लिली देख सकते हैं मैं वही लाइबरेरी जूज कर रहा हूँ और इस बर आप देख सकते हैं मैं Software Serial Library की जगा पे Hardware Serial Library यूज कर रहा हूँ क्योंकि ESP32 Wifi Plus Bluetooth मार्डूल में हमारे पास Multiple Serial Ports है तो हमें Software Serial की ज़रूरत नहीं है हम इसका Serial 1 या 2 या 3 भी यूज कर सकते हैं तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे Serial Port 2 यूज किया है और इसका नाम मैंने रखा है Ultrasonic Sensor बाकी जो Code है बिल्कुल सेम है और अगेन आउन आउन चेल रही हूँ कि अगर आप लोग ESP32 Wifi Plus Bluetooth मार्डूल को पहली बार यूज कर रहे हैं तो पहले हैं आप लोगों को इस Board को Arduino IDE में इंस्टाल करना होगा तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने अरड़ी इसको इंस्टाल किया हुआ है और मेरे पास ESP32 Wifi Plus Bluetooth मार्डूल के जो डिफरेंट वे इंस्टाल है तो आप लोगोंने मेक्शुर करना है कि ये आपके Arduino IDE में इंस्टाल है तो इस पे आप मेरी जो पिछली वीडियो है वो देख सकते हैं तो एन्यवे मैंने अरड़ी इस कोट को अपलोड किया हुआ है तो लेट्स गोएड एंड वाच दी अल्ट्रासानिक सेंसर एंड ESP32 Wifi Plus Bluetooth मार्डूल के साथ दी बिलकुल सबदस्त काम करता है तो अब आप इसे मोडिफाय करके बिलिंक के साथ भी यूज कर सकते हैं तिंक स्पीक के निटफर के साथ भी यूज कर सकते हैं या फिर यूवी डॉट्स के साथ भी यूज कर सकते हैं वैसे next tutorial मैं मैं कोशिश करूँगा कि मैं इसको ब्लिंक के साथ यूस करके एक water level monitoring system बनाओ या फिर मैं कोई security system बनाओ so consider subscribing if you don't want to miss any of my upcoming video तो guys, आज के लिए बस इतना ही and I hope you liked today's episode like and share this video with your friends. See you in next episode and thanks for watching.